अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।
नमस्कार, मैं रेनू Prabhasakshi के स्पेशल प्रोग्राम सजना है मुझे में मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ।
जिसमें आज हम बात करने जा रहे हैं कि मानसून के मौसम में आप अपने झड़ते हुए बालों को कैसे रोक सकते हैं। बरसात में कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इनमें से एक है बाल की समस्या। इस मौसम में बालों का टूटना,बेजान होना और डैंड्रफ आम बात है। अगर इस मौसम में बालों को ठीक से देखभाल ना की जाए तो आपके बाल बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं और टूटने लगते हैं। अगर आप भी अपने बालों की चमक को बरकरार रखना चाहते हैं तो आइए आप लोगों को बताते हैं इस वीडियो में कुछ टिप्स जिन्हें आप फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले सही शैंपू का इस्तेमाल करें। मानसून में बाल जल्दी ऑयली हो जाते हैं, इसलिए इन्हें बार-बार शैंपू करना पड़ता है। ऐसे में अच्छे ब्रांड के शैंपू का इस्तेमाल करें जिसमें केमिकल की मात्रा कम हो। इसके अलावा एलोवेरा जेल का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एलोवेरा जेल डैंड्रफ, दो मुहे बाल और बाल झड़ने जैसी समस्याओं का उपचार करता है। इसके जेल को निकालकर आप अपने मांग में लगा सकते हैं और बालों की जड़ों तक ये जेल पहुंचा सकते हैं और आधे घंटे बाद इसे अपने सर से हटा सकते हैं धोकर। इसमें कई तरह की समस्याओं से छुटकारा आपको मिल जाएगा, जैसे कि बाल झड़ने की समस्या, डैंड्रफ की समस्या और भी कई तरह के पोषक तत्व आपके बालों को मिल जाएंगे। इसके अलावा आप अपने गीले बालों में कंघी बिल्कुल ना करें। गीले बालों में कंघी करने से कई बार बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं क्योंकि बाल कमज़ोर होते हैं। इसके सूखने के बाद आप मोटे कंघे से अपने बालों को छुड़ा सकते हैं। ज़्यादा प्रोडक्ट का इस्तेमाल भी अपने बालों पर ना करें। बरसात में मौसम में कोशिश करें कि बालों पर ज़्यादा बाहरी प्रोडक्ट का इस्तेमाल ना करें। ऐसे प्रोडक्ट का इस्तेमाल करें जिसमें पैराबेंस और सल्फेट की मात्रा बहुत कम हो। इससे आपके बालों को अधिक नुकसान पहुंचेगा। तेल लगाएं। रात में सोते समय अपने बालों को ऑयल से मसाज करें। ऑयल को पहले थोड़ा सा गर्म कर लें ताकि आपके बाल की जड़ों तक ऑयल सीधे पहुंच जाए और बाल को सवेरे धो लें ताकि डैंड्रफ ना हो और आपके बालों की शाइन भी बरकरार रहे। इसके अलावा आप अपने बालों की सुरक्षित करने के लिए और खूबसूरत बनाने के लिए Serum का प्रयोग भी कर सकते हैं। बाल धोने के बाद अपने बालों पर Serum लगाएं ताकि आपके बाल मॉइस्चराइज हो जाएं और सुंदर दिखाई पड़ें।
बाल धोते वक्त अपने बालों में Conditioner का इस्तेमाल भी करें। अपने बालों को शैंपू करने के बाद Conditioner का इस्तेमाल ज़रूर करें। इससे बालों के छोटे-छोटे हिस्से कर कर अपने हाथों से Conditioner को बालों पर इस्तेमाल करें और पाँच मिनट बाद अपने बालों को धो लें। इससे बाल बहुत ज़्यादा सिल्की भी हो जाते हैं और आपके बाल मजबूत भी होते हैं। स्वस्थ आहार लेना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारी समस्या आपके आहार से जुड़ी होती है। अपनी डाइट में पौष्टिक आहार शामिल करें जिनमें प्रोटीन की मात्रा अधिक हो। ये आहार आपके बालों को समय-समय पर सफ़ेद होने से बचाते हैं और बालों की लंबाई को भी बढ़ने में काफ़ी ज़्यादा सहायता करते हैं और आपके बालों की भी जो जड़ें हैं वो भी बहुत ज़्यादा मजबूत करते हैं। तो कुछ ये आसान से टिप्स हैं, अगर आप इसे अच्छे से घर में फॉलो करते हैं तो आप अपने बालों की झड़ती हुई समस्या से निजात पा सकते हैं। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।